नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आशीष राजपूत और आप देख रहे हैं Apna Top Bharat. किसान भाइयों, साउथ की मंडियों में डिमांड आलू की बढ़ रही है और उसी के चलते सभी मंडियों में आलू के भाव में उछाल देखने को मिल रहा है। आज किसान भाइयों, हम शुरुआत करेंगे कानपुर मंडी से, उसके बाद farrukhabad mandi, उसके बाद छिबरामऊ मंडी, उसके बाद ठठिया मंडी। तो किसान भाइयों, चारों मंडियों में आलू का रेट क्या चल रहा है, क्या भाव है, कैसी आमदनी आ रही है, जो कि पिछले दो दिन बारिश हुई थी उसको देखते हुए सभी मंडियों में आमदनी तो थोड़ी कम हुई है और उसी के चलते आलू के भाव में उछाल भी है। तो किसान भाइयों, और कहीं ना कहीं जो बारिश से अदर मंडियों में भी प्रभाव पड़ा है, जो साउथ की मंडियां हैं वहां भी प्रभाव पड़ा है। हर पूरे देखा जाए तो पूरे प्रदेश में कहीं ना कहीं बारिश देखने को मिली है और उसी के चलते किसान भाइयों आलू मंडियों में पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंचा। इसी के कारण किसान जो, जो भी आलू के किसान हैं उनको अच्छा लाभ मिल रहा है और आलू के भाव में कहीं ना कहीं एक अच्छा रेट मिल रहा है जो कि किसानों की लागत मूल्य को वसूल कर रहा है। तो किसान भाइयों, आज इसी वीडियो पे चर्चा करते हुए आज कानपुर से लेके और ठठिया मंडी तक का आलू का भाव जो भी मंडियों में चल रहा है, हम शुरुआत करें करेंगे चकरपुर का, कानपुर आलू मंडी की कि क्या रेट हो वहाँ पे आज पे, अगर आज के दिन देखा जाए, और आज के दिन किसान भाइयों मंडी में आमदनी कैसी है। जिस प्रकार से किसान भाइयों आपको बताते चलें कि जो मंडी की आमदनी है चकरपुर कानपुर आलू मंडी में आज कल से कुछ आमदनी बढ़ी है और करीबन जो है 50 से 60 मोटर के आसपास आमदनी आई हुई है। और किसान भाइयों, आमदनी कुछ ज़्यादा कम होती रहेगी अभी अगर इस सप्ताह अगर देखें, लेकिन रेट में काफ़ी अच्छा सुधार है। और वहाँ अगर किसान भाइयों बात करें तो कानपुर मंडी में भी आप जो है मन के हिसाब से नहीं, क्विंटल के हिसाब से बिक्री होने लगी है। ये एक अच्छी बात है, किसानों के लिए खुशखबरी वाली बात है। तो किसान भाइयों, जो बिक्री हुई है आपको बता दें, जो बिक्री हुई है वो सफ़ेद आलू से लेके चलेंगे हम। सफ़ेद आलू की बिक्री किसान भाइयों 1100 से लेके 1300 रुपए तक के बीच में हुई है प्रति क्विंटल के हिसाब से। जो थोड़ा नॉर्मल आलू है और जनरल क्वालिटी का, दो नंबर क्वालिटी का जिसमें हल्का चेचक है, वो किसान भाइयों साढ़े नौ सौ से लेके और वही हज़ार हज़ार पचास रुपये तक इतना रेट है वहाँ पे किसान भाइयों मिल जाएगा। अगर आपका अच्छा आलू है, एक नंबर क्वालिटी का आलू है, तो किसान भाइयों उसका रेट ग्यारह सौ से तेरह सौ रुपये तक का प्रति क्विंटल के हिसाब से चकरपुर मंडी में आपको मिल जाएगा। अब किसान भाइयों बात कर लेते हैं हाईलैंड आलू और लाल आलू की। तो लाल आलू किसान भाइयों आपको बता दें, अच्छा आलू है तो उसका रेट किसान भाइयों आपको ग्यारह सौ रुपये से और चौदह सौ रुपये के बीच में कानपुर मंडी में देखने को मिल रहा है प्रति क्विंटल के हिसाब से। मन के हिसाब से बिक्रियां पहले होती थी, अब बहुत ही जल्द एक फैसला लिया गया, जो भी चार किलो मिट्टी इट्टी का वजन काटा जाता था उसको भी झंझट खत्म कर दी गई है। सीधा प्रति क्विंटल के हिसाब से किसान भाइयों कानपुर मंडी में बिक्री होने लगी है। और आज का लाल आलू का अगर भाव देखें तो कानपुर में ग्यारह सौ रुपये से चौदह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से आलू का रेट रहा।
अब किसान भाइयों, हम बात कर लेंगे farrukhabad mandi में क्या रेट है और कैसी क्या आमदनी है। तो किसान भाइयों, बात करें तो कल की अपेक्षा आज farrukhabad mandi में भी आमदनी कुछ ठीक ठाक है, कल से कुछ आमदनी बढ़ी है और आलू के भाव में कल से कुछ और सुधार है। देखा जाए तो अगर आज के दिन हाईलैंड आलू किसान भाइयों farrukhabad mandi में पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के रेट में आज बिका है, पंद्रह सौ एक रुपये प्रति क्विंटल। अच्छा आलू जो कि हम छट्टा भी बोल सकते हैं, एक नंबर क्वालिटी भी बोल सकते हैं, फर्स्ट क्लास का भी बोल सकते हैं। अब किसान भाइयों, इसका नीचे भी रेट है, ऐसा नहीं है कि मतलब पंद्रह सौ एक रुपये में बिका, नीचे वाला कोई रेट नहीं है। लेकिन किसान भाइयों, नीचे का भी रेट है जिसमें थोड़ा चेचक है, गड्ढ आलू है, मिट्टी पकड़े है, मतलब जो भी सेकंड क्लास का जो भी आलू है किसान भाइयों, उसका रेट जो है एक हज़ार से लेके और साढ़े बारह सौ और तेरह सौ के बीच में आसपास आलू का रेट बिक रहा है आराम से, जो कि लाल आलू हाईलैंड का हम बता रहे हैं। अब किसान भाइयों, यहीं हम बात कर लेते हैं सफ़ेद आलू की। तो सफ़ेद आलू भी किसान भाइयों ठीक ठाक क्वालिटी का बिक रहा है। हम बात करें तो वही नौ सौ रुपये से लेकर और साढ़े ग्यारह सौ और बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से किसान भाइयों फर्रुखाबाद आलू मंडी में बिक्री चल रही है। बारह सौ रुपये तक अगर आपका अच्छा आलू है एक नंबर क्वालिटी का और उसका आलू जनरल क्लास का, मतलब हम चिप्सोना आलू की बात नहीं कर रहे हैं किसान भाइयों, जो हाइब्रिड आलू है, अच्छा आलू आपका रहेगा, उसका बारह सौ रुपये आपको रेट प्रति क्विंटल के हिसाब से farrukhabad mandi में देखने को मिल जाएगा। जो महागड्ढ आलू है, थर्ड बिल्कुल क्लास का, मतलब कि तीन नंबर वाला आलू, वो आलू किसान भाइयों आठ सौ रुपये से नीचे आज बिका नहीं है farrukhabad mandi में, मतलब आठ सौ से नीचे नहीं ऊपर ही बिका है। बाकी जो जनरल वाला है, बीच का आलू जो थोड़ा बहुत चेचक चेचक वाला है, वो उसका रेट जो है आपको नौ सौ रुपये और हज़ार रुपये, ग्यारह सौ रुपये तक का आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर बात करें किसान भाइयों, सबसे अच्छा रेट जो आज का दिन में है वो हाईलैंड आलू का है, पंद्रह सौ एक रुपये में आज फर्रुखाबाद आलू मंडी में बिक्री हुई है। और कुछ आलू आपका अच्छा है तो ऊपर नीचे थोड़ा बहुत और भी हो सकता है। तो किसान भाइयों, ये था आलू मंडी फर्रुखाबाद सातनपुर मंडी का रेट। अब किसान भाइयों हम आ जाएंगे छिबरामऊ मंडी में। तो छिबरामऊ मंडी का किसान भाइयों आपको बताते चलें, यहाँ पैकेट के हिसाब से बिक्री होती है और ठठिया मंडी में भी पैकेट के हिसाब से बिक्री होती है। तो यहाँ पैकेट के हिसाब से जो बिक्री हुई है आज का यहाँ का जो रेट है किसान भाइयों आपको बता दें, रेट में यहाँ भी लगातार सुधार है। अभी भी कोई ज़्यादा ऊपर नीचे वाले रेट नहीं हुई हुए हैं, मतलब कि जिस रेट में बिक्री कल हुई थी उसी रेट में आज के दिन भी बिक्री देखने को मिल रही है। अब रेट की बात कर लेते हैं तो किसान भाइयों, अच्छा आलू जो आपका सफ़ेद रहेगा वो छः सौ रुपये रेट आपको मिल जाएगा छिबरामऊ मंडी में। बाकी नीचे जो है जो हल्का क्वालिटी का आलू है किसान भाइयों, साढ़े पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, साढ़े चार सौ रुपये तक का भी आलू बिकता है। ऐसे नहीं है कि जिसमें कुछ चेचक है, हल्का फुल्का आलू ख़राब है थोड़ा, तो उसमें वो किसान भाइयों साढ़े चार सौ रुपये से और कुल मिला के छः सौ रुपये तक का रेट आपको बीच में देखने को सफ़ेद आलू का प्रति पैकेट के हिसाब से मिल जाएगा। अब किसान भाइयों लाल आलू हाईलैंड आलू की बात करें अगर, तो हाईलैंड आलू का रेट भी कुल मिलाकर ठीक ठाक क्वालिटी का चल रहा है।
जो रेट में कल बिक्री हुई थी उसी रेट में आज भी प्रति पैकेट के हिसाब से बिक्री आज भी चल रही है। अब हम बताते चलें रेट भी, तो रेट किसान भाइयों अगर आपका, आपका अच्छा आलू नंबर एक क्वालिटी का है तो उसका रेट छिबरामऊ मंडी में आपको सात सौ पचास रुपये प्रति पैकेट के हिसाब से बिक्री मिल जाएगी। और अगर आपको कुछ आलू हल्का है और चेचक वाला है, मीडियम साइज़ का आलू है, तो वो भी करीबन जो है सात सौ के आसपास ही बिकेगा। ये नहीं है आप कि मतलब पाँच सौ में बिक जाए, साढ़े पाँच सौ में बिक जाए, नहीं, साढ़े छः सौ से लेके और सात सौ पचास रुपये के बीच में ज़्यादा बिक्रियाँ चल रही हैं छिबरामऊ आलू मंडी में। तो किसान भाइयों आमदनी की बात करें तो आमदनी अब हमने बोला भी था कि हल्की हल्की सप्ताह जैसे धूप निकलेगी कुछ बढ़ेगी, क्योंकि आलू जो खेत में है लेकिन उतनी मात्रा में नहीं जो इस बारिश से पहले आती थी, वो उतनी नहीं आ पाएगी अभी, एक सप्ताह उसमें लगेगा। अब किसान भाइयों ठठिया मंडी की बात कर लेते हैं तो सच अगर बात करें तो ठठिया मंडी में सबसे गड्ढा आलू खराब आलू पहुंचता है, जैसा कि आपने हमने कल वीडियो में भी दिखाया था और आपको फोटोज फोटेज के माध्यम से देखने को मिल भी जाएगा, देख लीजिए आप ये आलू। तो किसान भाइयों जिस प्रकार से ठठिया मंडी की बात करें तो सबसे खराब आलू ठठिया मंडी में पहुंचता है। कल हमने ऐसा आलू ठठिया मंडी में देखा जो किसान पहले जब आलू सस्ता हुआ था, अभी अभी सस्ता जब जब भी कोई सस्ता आलू होता है उस प्रकार का आलू किसान भाइयों ने खेतों में छोड़ा हुआ है पहले। अब वही किसान भाई जो है खेत से उठाकर लाते हैं और मंडी में रेट अच्छा चल रहा है, जिस प्रकार से आप सभी को पता है कि आलू का रेट बढ़िया है, तो उसी प्रकार से उन्हीं आलू की बिक्री ठठिया मंडी में होती है और रेट भी मिल जाते हैं। कल अगर बात करें तो महा बिल्कुल खराब आलू अगर देखा जाए किसान भाइयों, चेचक भी घुघिया भी सब कुछ था उसमें, और वो आलू किसान भाइयों तीन सौ इक्यासी रुपये बिका, कोई आलू साढ़े तीन सौ रुपये में बिक गया, बिल्कुल चेचक वाला, बिल्कुल गुल्ली साइज का आलू, गोली साइज का आलू और उसमें भी घुघिया। किसान भाइयों वो आलू दो सौ इकतालीस और ढाई सौ रुपये में बिका कल ठठिया मंडी में। लेकिन अगर नंबर एक क्वालिटी की बात करें कि एक नंबर को जो क्वालिटी के आलू हैं वो किसान भाइयों रेट यहाँ पे आपको सात सौ, सात सौ पच्चीस रुपये, सात सौ इक्कीस रुपये हाईलैंड आलू को मिल जाएंगे। अब किसान भाइयों हाइब्रिड आलू की बात करते हैं सफ़ेद आलू में, तो सफ़ेद आलू भी किसान भाइयों अगर आपका अच्छा आलू नंबर एक क्वालिटी का है तो आपका रेट जो है किसान भाइयों यहाँ भी छः सौ रुपये प्रति पैकेट के हिसाब से आलू की बिक्री ठठिया मंडी में भी देखने को मिलती है। अब किसान बेशक एक इल्ज़ाम लगाता रहे कि भैया ठठिया मंडी में आलू के रेट नहीं मिल रहे हैं, भैया अगर आप, हम आपको भरोसा दिलाते हैं अगर आपका आलू अच्छा है तो अच्छे रेट में बिकेगा। फिलहाल में आमदनी की बात करें, आमदनी आ ही नहीं रही है ठठिया मंडी में, बिल्कुल आमदनी नहीं किसान भाइयों है। आमदनी की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा एक मोटर बन जाए या दो मोटर बन जाए, मुश्किल से तीन चार गाड़ी, बस इससे ज़्यादा किसान भाइयों मंडी में आमदनी आती नहीं है। और यहाँ से जो भी आलू हो रहा है वो स्टोर हो रहा है, तो आमदनी नहीं है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रिक्ट से बाहर ये मंडी है, है इसी डिस्ट्रिक्ट में और छिबरामऊ और कन्नौज में ज़्यादा बड़ा फ़र्क भी नहीं है, तो रेट में भी ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं है।
ये है वहाँ आलू नंबर एक क्वालिटी का पहुँचता है, यहाँ सेकंड क्वालिटी और थर्ड क्वालिटी पहुँचता है। तो रेट उसी वजह से यहाँ पे थोड़ा माइनस हो जाता है। बाकी किसान भाइयों, आप लोगों की क्या राय है, आप लोग भी हमें कमेंट करके बताएँ। लेकिन जहाँ तक अगर आपका अच्छा आलू किसान भाइयों है तो आपको हाईलैंड आलू अगर आपका अच्छा है तो 700 ऊपर बिकेगा, और अगर सफ़ेद आलू बढ़िया है तो साढ़े पाँच सौ से छः सौ के बीच में आपको बिक्री प्रति पैकेट के हिसाब से ठठिया मंडी में मिल जाएगी किसान भाइयों। तो फिलहाल में इस वीडियो में इतना ही, और आज का जो रेट रहेगा वो हम ठठिया मंडी से लाइव आपको दिखाएंगे क्या रेट में बिक्री हुई है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। किसान भाइयों, आपकी अगर डिमांड है तो हम बाहर की जो मंडियां हैं वहाँ का भी रेट आपको बता सकते हैं गूगल वेबसाइट के माध्यम से। जो रेट रहेगा किसान भाइयों, पोटैटो ऑल इंडिया रेट जो भी है, आपकी डिमांड अगर रहेगी तो हम वो भी बताएंगे। आप अगर चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम साउथ से लेके और वेस्ट तक हर जगह का आपको आलू पूरे ऑल इंडिया का मंडियों का बता सकते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। धन्यवाद।